नमस्कार, मैं नीलम मिश्रा अपने गार्डन में आपका स्वागत करती हूँ। आज के वीडियो की शुरुआत रेन लिली के प्यारे प्यारे फूलों के साथ। रेन लिली के वीडियो में मैंने आपको पिंक फ्लावर दिखाए थे। आज देखिए वाइट और येलो में भी कितने खूबसूरत फूल खिले हुए हैं, जो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। चलिए आज के टॉपिक पर आते हैं। आज का वीडियो easy liquidfertilizer आप घर पर कैसे बना सकते हैं इस पर है। आज मैं आपको बताऊंगी कि कैसे आप घर में ही बहुत ही आसान तरीके से चार अलग-अलग तरीके के फर्टिलाइज़र बना सकते हैं। liquidfertilizer इसलिए क्योंकि अभी गर्मी का सीज़न चल रहा है और गर्मियों में liquidfertilizer देने से बहुत ही अच्छा रिजल्ट आता है। आज का वीडियो बहुत ही इम्पॉर्टेंट और इन्फॉर्मेटिव होने वाला है, इसलिए वीडियो को अंत तक देखें और अच्छे से जानकारी ले लें कि कैसे आप आसानी से liquidfertilizers अपने घर में वेस्ट आइटम से ही बना सकते हैं। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें, जिससे आपको इसी तरह की यूज़फुल जानकारी मिलती रहे। न्यूट्रिएंट्स वगैरह प्लांट को ईज़िली liquidfertilizer के थ्रू मिल जाती है, जो कि उनकी ग्रोथ, फ्लावरिंग या फ्रूट्स आने में बहुत ज़्यादा लाभकारी होता है। सभी फर्टिलाइज़र जो मार्केट में अवेलेबल होते हैं या जनरली जो आप घर पर बनाते हैं, उनमें तीन न्यूट्रिएंट्स ही बेसिकली इम्पोर्टेंट होते हैं। वो होते हैं नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम, यानी एन पी के। बाकी न्यूट्रिएंट्स भी होते हैं, पर मेजर यही तीन न्यूट्रिएंट्स होते हैं जो प्लांट को उनकी ग्रोथ और अच्छे से फ्लावरिंग बूस्ट करने के लिए या फल आने के लिए असरदार होते हैं। तो जो चार liquidfertilizer मैं आपको घर में बनाना बताऊंगी, उनमें भरपूर मात्रा में ये तीन न्यूट्रिएंट्स होते हैं। नाइट्रोजन अच्छी और सुंदर पत्तियों की ग्रोथ के लिए बहुत असरदार होता है, फास्फोरस प्लांट को ग्रो करने में मदद करता है और पोटेशियम अच्छी सी फ्लावरिंग या fruiting में हेल्प करता है। तो पहला liquidfertilizer है liquidbananapeel. इसमें भरपूर मात्रा में पोटेशियम होता है, जो flowering plants के लिए अमृत के समान होता है। ये बहुत ही आसानी से बन जाता है। आप केले के कुछ छिलके लीजिए और उनको थोड़ा छोटा-छोटा काट करके एक बॉटल में भर लीजिए, जैसे मैं कर रही हूँ। अब इसमें थोड़ा सा पानी भर के आप इसको छायादार जगह पर करीब दो से तीन दिन के लिए रख दीजिए। ये अपने आप उसमें डीकम्पोज हो जाएगा और एक अच्छा सा liquidfertilizer आपके लिए तैयार हो जाएगा। इस तरह से देखिए, आप थोड़ा चौड़े मुंह की बॉटल ले सकते हैं।
Banana peel fertilizer liquid form में आप सभी पेड़ों को दे सकते हैं। इसको आप हफ्ते में एक या दो बार थोड़ा थोड़ा अपने पेड़ों में डालें, इससे पेड़ों को कोई नुकसान नहीं होता है। दूसरा liquidfertilizer तो बहुत ही कॉमन है, ये है चावल का पानी या Rice Water. जो चावल आप धो करके पानी फेंक देते हैं, उसको ना फेंकते हुए आप एक बॉटल में कलेक्ट कर लीजिए और ये बहुत ही एक अच्छा सोर्स होता है नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम का। अब इसको एक छोटी बॉटल में भर लीजिए और थोड़ा-थोड़ा अपने पौधों में डालिए तो ये उनकी ग्रोथ, फ्लावरिंग और फ्रूट्स वगैरह आने में बहुत ही हेल्पफुल होता है। तीसरा liquidfertilizer भी आपके किचन में ही है, वो है दाल वगैरह जो आप धोते हैं उनसे निकला हुआ पानी। इस पानी को भी आप मत फेंकिए, एक छोटी बॉटल में भर लीजिए और Rice Water की तरह ही थोड़ा-थोड़ा आप ये अपने पौधों को देते रहिए तो ये उनके लिए बहुत ही ज़्यादा लाभकारी होता है और उनको अच्छे से न्यूट्रिएंट्स प्रोवाइड करता है। चौथा और easy liquidfertilizer potatopeel fertilizer होता है। आलू के छिलकों को जनरली सभी घरों में हम सब फेंक देते हैं, पर उसको आप कलेक्ट करके जैसे मैंने bananapeel बनाना बताया है वैसे ही आप इसको एक छोटी सी बॉटल में भर लीजिए और पानी डाल करके कुछ दिन के लिए शेड में रख दीजिए। ये अपने आप उसी में डिकम्पोज होकर के उस पानी में अपने न्यूट्रिएंट्स छोड़ देगा और फिर वो पानी एक न्यूट्रिएंट्स रिच सोर्स होता है, न्यूट्रिएंट्स रिच fertilizer है जिसको आप अपने पेड़ों को दे सकते हैं, जो उनकी ग्रोथ में बहुत ज़्यादा असर करेगा। तो ये चार easyfertilizer मैंने आपको बताए हैं। सब एक तरीके से वेस्ट ही है। जो हम लोग अपने घर में केले के छिलके, आलू के छिलकों को फेंक देते हैं, चावल या दाल को धोकर उस पानी को फेंक देते हैं, तो आप उसको यूटिलाइज़ करिए, एक अच्छे तरीके से उसको यूटिलाइज़ करिए और अपने पौधों को दीजिए। तो उनमें अच्छे अच्छे सुंदर सुंदर फूल आएंगे, अच्छे अच्छे फ्रेश फ्रूट्स आएंगे और उनकी ग्रोथ भी अच्छे से होगी। तो आप भी इन चारों फर्टिलाइज़र को घर में बनाइए और हमारे चैनल से जुड़े रहिए। धन्यवाद।